Information Technology Centre को Subscribe करने के लिए ये वाला बटन दबाएं। Welcome friends, मेरे चैनल Information Technology Centre में आपका फिर से स्वागत है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरी प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वहां आपको बेहतरीन इन्वेस्टमेंट प्लान, Share Market और नेशनल पेंशन स्कीम की संपूर्ण सीरीज देखने को मिलेगी। अभी करंट में हम लेके चल रहे हैं ms Excel की मास्टर सीरीज, जिसमें मैं आपको संपूर्ण ms Excel सिखाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। उसी क्रम में आज का हमारा टॉपिक है Microsoft Excel में कोई भी फाइल Desktop पर कैसे Save करते हैं। छोटा सा वीडियो है, बिगनर्स के लिए है कि how to save excel file on desktop. हमारे सामने ये समस्या आ जाती है कि हम Save कहां और कैसे करें, तो उसी के संबंध में है ये वीडियो। तो चलते हैं excel पर। फ्रेंड्स, ये आ चुके हैं हम हमारे Desktop पर। आप देख सकते हैं इस वक्त यहां कोई भी excel फाइल नहीं है। अब क्या करना है, जहां आपकी excel फाइल है आपको वहां जाना है। अब मैं क्या करूंगा, इस excel फाइल को खोल लेता हूं। ठीक है, ये मैंने खोल ली है excel फाइल। अब मान लीजिए हम इस excel फाइल में कोई वर्क कर रहे हैं, ये वर्क किया मैंने, ठीक है। अब इस वर्क को मैं चाहता हूं Desktop पर Save करना, ताकि आसानी से मैं उसको ढूंढ सकूं या मुझे कोई जल्दीबाजी में काम हो तो Desktop पर मुझे आसानी से वो फाइल मिल जाए। तो आपको क्या करना है, उसके लिए आपको सिंपल सा यहां जाना है। ये फाइल वाला बटन दिख रहा है इधर, इस फाइल वाले बटन पर क्लिक करना। जैसे ही फाइल वाले बटन पर क्लिक करोगे बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको क्या करना है, Save नहीं करना, आपको क्या करना है, सेव एज। ध्यान रखना, सेव एज करना है आपको, क्योंकि हमको जगह ढूंढनी है कहां हमको Save करना है। तो मैं इस पे सेव एज पे क्लिक करता हूं। अब यहां कई ऑप्शंस आते हैं। अगर आपके पास वन ड्राइव में अकाउंट है तो आप वन ड्राइव में ऑनलाइन इसको Save कर सकते हैं। अगर आपके पास वन ड्राइव में नहीं है अकाउंट तो दिस पीसी को या ब्राउज, दोनों तरफ से आप Save कर सकते हैं। मान लीजिए मैं ब्राउज पे क्लिक करूंगा तो इस तरह से विंडो निकल के आ जाएगी। और अगर मैं दिस पीसी को भी डबल बार क्लिक करूंगा, एक बार में नहीं दो बार क्लिक करो, ये देखो, तब भी वही विंडो निकल के आ जाएगी। ठीक, अब इस फाइल को Desktop पे कैसे Save करना है, तो आपको क्या है, इस साइड में ढूंढना है आपका Desktop कहाँ है। आपका Desktop कहीं पे भी हो सकता है। ये जो दिख रहे हैं ना चिन्ह, इनको छोटा कर लो एक बार, ये सबको छोटा कर लो। ये ऐसे बिखरे हुए होंगे आपके सारे चिन्ह, इस तरीके से बिखरे हुए हो सकते हैं मान लो, तो इससे क्या है आपको बहुत सारी परेशानी आ जाएगी। ये मान लो इतने सारे बिखरे होंगे तो आपको पता नहीं चलेगा Desktop कहाँ है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इन सबको इस तरह से आप बंद कर लो सारे।
ताकि आपके लिए आसानी हो जाए। अब ये दिख गया। अब यहां से आप इसको क्विक एक्सेस पे क्लिक करना। किस पे? क्विक एक्सेस पे। तो जैसे क्विक एक्सेस पे क्लिक करोगे ये ऑप्शन निकल के आ गया है डेस्कटॉप का। ठीक, अब इस डेस्कटॉप को आप क्या करना है, यहां से क्लिक कर लेना। जैसे ही यहां डेस्कटॉप पे क्लिक करोगे ऊपर भी डेस्कटॉप आ जाएगा और जैसे ही ऊपर डेस्कटॉप दिखे इसका मतलब है हम सही जगह पहुंच गए हैं। अब अगर मैं यहां Save करता हूं, ये Save वाला बटन अब अगर मैं दबाता हूं तो देखना क्या होगा। ये मैंने Save वाला बटन दबा दिया और अब मैं इस फाइल को बंद कर देता हूं। ये फाइल यहां पर भी है, ध्यान रखना, ये फाइल यहां रिजल्ट की यहां पर भी है। और अब देखो मैं इसको विंडो को क्लोज कर रहा हूं, आपको यही फाइल वहां पर भी मिलेगी। कहां पर? डेस्कटॉप पे। ये मैं बंद कर दिया, ये देखे ये रही वो फाइल। मैं इसको खोल के भी दिखा देता हूं आपको। ये देखिए, ये वही फाइल है जो अभी अभी हम काम कर रहे थे। तो यानी कि आप डेस्कटॉप पर एक ही फाइल को दूसरे रूप में या दूसरी उसकी कॉपी बनाकर या उसमें अपडेटेड किसी भी प्रकार से उसको सेव एज कर सकते हैं। तो ये तरीका है डेस्कटॉप पर कोई भी फाइल Save करने का। ठीक है, हमने आज excel को डेस्कटॉप पर कैसे Save किया जाए इसका तरीका सीखा। फ्रेंड्स, चैनल अच्छा लगा हो तो Subscribe जरूर करें। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण शेयर बाजार, नेशनल पेंशन स्कीम और बेस्ट इन्वेस्टमेंट प्लान्स की 100% सही और संपूर्ण जानकारी मिलेगी। आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, वो नीचे की साइड में है, देखें उसको। और आज का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।